अक्षिय कुमार और टाइगर सोफ की मॉस्ट रवेटर फिल्म बड़े मिया छोटे मिया का टीजर जो है लोल्च हो चुका है टीजर देखने के बाद में आपको समझ आ जाएगा कि मूवी जो है कुछ जाद है बड़े लेवल की बनाती है अब पता नहीं इतने बड़े लेवल की मूवीयों का बनने का एक क्रेज सा बन चुका है अंडिया के अंदर क्योंकि कोई छोटे लेवल में बात ही नहीं करता जबकि कुछ ऐसी छोटे बजट की मूविया भी है जो अपने रिकोर्ड जो है ऐसे कायम करती जा रही हैं बोलिवुड में जो बड़े बजट की मूविया वहां तक पहुचने में नाकाम रहती है और मुझे वही उस नाकामियाबी का अंदेशा अभी से नजर आ रहा है जो गंपत एक बार हार का मूँ देखकर आई है मुझे अभी से जलक दिखाई दे रही है कि ये मूवी भी उसके बिल्कुल मुहाने पर खड़ी है और सेम तू सेम इसके साथ भी वही कार्ण होने वाला है भाई मैं एक्षन का बहुत बड़ा फैन हूँ और एक्षन मूविया मुझे देखना बहुत ज़्यादा पसंद है लेकिन इस तरह का एक्षन नहीं यार एक्षन देखने में मज़ा आता है लेकिन जिस लेवल का भाई सच बताना आपने अभी तक अगर टीजर नहीं देख प्रत्वी राज इस मूवी में भी है लेकिन वो मज़ा नहीं आ रहा है देखने के बाद में विलेन इतना पावर्फुल है उसके बावजूद भी अगर आपको नहीं मज़ा है तो समझ लो मूवी की क्या दुर्गती होने वाली है चलो देखते हैं अभी तो सिर्फ टीजर लोज हुआ है हो सकता है कि इस मूवी की कहानी जो है निकल कर कुछ बैतर आए इस मूवी में एक दो सोंग अगर अच्छा हुआ और इस मूवी की कहानी कुछ अच्छी निकली तो लग रहा है कि ए मूवी अच्छी जाएगी नहीं तो टाइगर स्रोफ हो अक्से गुमार हो तो दोनों का तो कुछ combination लग रहा है कि कुछ action scene करते हुए जब अधर जस्त वो नजर आएंगे अभी यह तो teacher में साफ नजर आ रहा है कि action करते हुए टाइगर सोब हमें जिस अंदाज में हमेशा नजर आते हैं वही इसके अंदर भी नजर आएंगे और भाई इस चीज़ से इतना पक चुकी है ओडियंस का दिमाग खराब हो चुका है लेकिन अभी देखने के बाद में पता चलेगा कि हाँ वो इस कृदार में कुछ जचते हैं या नहीं जचते या बड़े मिया छोटे मिया जो एक हमारी classic movie बनी होई है उसका नाम खराब करने के लिए ये movie बनाई गई है या इसका नाम ये रोसन कर देगी ये तो आने के बाद ही पता चल जाएगा 10 अप्रेल को ये movie रिलीज हो रही है यानि कि 10 अप्रेल 2024 को रिलीज हो रही है उस दिन है इद का तियोवार इद पर ये movie क्या कहल ढ़ाएगी box office पर ये तो पता चलेगा box office पर आने के बाद झाल झाल